हेलो बेटा, कल हम लोग बात कर रहे थे मेजरमेंट ऑफ पर्सनालिटी की, जिसमें आ, मैंने आपको पर्सनालिटी का कॉन्सेप्ट क्लियर किया और इसके बाद कैसे इसका मेजरमेंट किया जा रहा है उसके बारे में मैंने बात की। आपने जो क्वेश्चन पेपर भेजा है उसमें लिखा हुआ है साइकोमेट्रिक टेस्ट, मनोमितिक परीक्षण की बात की गई है व्यक्तित्व के। तो मैंने आपको बताया कि व्यक्तित्व जो है उसका मेजरमेंट जो साइकोमेट्रिक टेस्ट है उसके द्वारा भी होता है। यहाँ पर्सनालिटी का जो मेजरमेंट है वो आपके साइकोमेट्रिक टेस्ट से भी हो सकता है और प्रोजेक्टिव टेस्ट से भी हो सकता है। प्रोजेक्टिव टेस्ट मैंने कहा कि आप लोगों को मैंने ऑलरेडी इससे पहले वाले पिछला जो वीडियो है काफ़ी पहले आप लोग सर्च करेंगे तो मिल जाएगा प्रोजेक्टिव टेस्ट का, उसमें मैंने आप लोगों को बता दिया है। साइकोमेट्रिक टेस्ट की अगर मैं बात करूँ तो साइकोमेट्रिक जो टेस्ट है आपकी उसमें objective test, self report inventories questionnaire या स्ट्रक्चर्ड जो टेस्ट आते हैं वो होते हैं। तो आज हम लोग बात करेंगे पर्सनालिटी inventories की, ठीक है। जो आत्म रिपोर्ट आविष्कारिका है उसके द्वारा भी व्यक्तित्व का मेजरमेंट किया जाता है और वास्तव में ये जो मेजरमेंट किया जा रहा है ये साइकोमेट्रिक टेस्ट के अंतर्गत ही आता है। यहाँ मैं आपको बता दूं कि जब भी आपके जो एम आर सीट पे पेपर जो होने वाले हैं, इस पेपर के अंतर्गत जो साइकोमेट्रिक टेस्ट है उसके टाइप्स आप लोगों से पूछे जा सकते हैं, ठीक है। क्योंकि प्रोजेक्टिव टेस्ट तो ऑलरेडी बस आप उसमें यही बोल सकते हैं कि टी ए टी है, थेमेटिक परसेप्शन टेस्ट है, या रोर्शाक इंकब्लॉट टेस्ट है, या वर्ड एसोसिएशन टेस्ट है, तो ऐसे टेस्ट जो है उसके अंतर्गत आएंगे, या सी ए टी है, तो ऐसे जो टेस्ट है आपके प्रोजेक्टिव टेस्ट के अंतर्गत आएंगे। लेकिन जब हम साइकोमेट्रिक टेस्ट की बात करेंगे तो उसमें आपके ऑब्जेक्टिव टेस्ट भी आएंगे, सेल्फ रिपोर्टिंग inventories भी आएगी या क्वेश्चनायर भी आएगा, साथ ही जो आपके स्ट्रक्चर्ड टेस्ट हैं वो भी आएंगे। तो हम लोग आज बात करते हैं जो पर्सनालिटी inventories है उसके बारे में। तो यहाँ पर्सनालिटी inventories की अगर बात करें तो मैं जो पर्सनालिटी है उसको मेज़र करने की अगर हम आपको बताएं तो ये सबसे पॉपुलर मेथड है आपका पर्सनालिटी inventories. पर्सनालिटी inventories जो है इसके द्वारा जो पर्सनालिटी का मेजरमेंट किया जाता है वो काफ़ी अधिक दिनों से किया जा रहा है और कहें तो काफ़ी पॉपुलर भी है। ये जो मेथड है इसमें जो व्यक्तित्व से खास खास जो सील गुण से संबंधित कुछ प्रश्न बने होते हैं, यानी जब भी हम इस मेथड को यूज़ करेंगे तो इसमें जो व्यक्तित्व होता है उसके कुछ जो खास सील गुण हैं, कल मैंने आपके इससे पिछले वाले वीडियो में मैंने बात भी की थी ट्रेट्स की, तो यहाँ जो स्पेसिफिक आपके ट्रेट्स हैं उसका मेजरमेंट करने के लिए कहें तो उसके मेजरमेंट के लिए स्पेसिफिक जो ट्रेट्स हैं उसके मेजरमेंट करने के लिए आ, कुछ क्वेश्चन बने होते हैं, प्रश्न बने होते हैं, यानी प्रश्नावली की तरह ये होते हैं, जिनका आंसर जो होता है हाँ या ना या सही गलत में देना होता है। यानी कहने का मतलब है कि जब भी इससे रिलेटेड जो क्वेश्चन आयर होंगे आपकी दो बिंदु मापनी या तीन बिंदु मापनी होगी, ठीक है। तो यहाँ ये जो सही गलत हाँ या नहीं इसमें जो व्यक्ति को देना होता है तो व्यक्ति ऐसे प्रश्नों को एक एक करके पढ़ेगा और उसका उत्तर जो हाँ ना या सही गलत होता है उसी में वो सेलेक्ट करेगा और उसी में वो देता भी है, यानी टिक करके वो देता है। तो यहाँ जो प्रश्न है वो व्यक्ति के लिए सही है या गलत है इसका वो आकलन नहीं करता, बल्कि वो सिर्फ जो उसको सही लगता है या जो गलत लगता है या जो हाँ या ना में होता है उसके स्वरूप के आधार पर वो जवाब देता है। साथ ही ये जो प्रश्न होते हैं व्यक्ति के लिए गलत हैं या सही हैं इसके रूप में भी वो जवाब देता है। जैसे कि क्या आपको नींद नहीं आती है? हाँ ना। तो यहाँ पे जो प्रश्न है कि क्या आपको नींद नहीं आती है या नींद ना आने की शिकायत है, तो हाँ ना में जो व्यक्ति है वो उत्तर दे रहा है। अब यहाँ पे वो क्या सही है क्या गलत है ये नहीं, यहाँ पर सिर्फ उसको हाँ ना में अपना आंसर देना है। या क्या आ, बिना कारण के ही आप चिंतित हो जाते हैं? हाँ नहीं। तो द्विबिंदु मापनी हुई आपकी। क्या आपको माता पिता से पूर्ण रूप से प्रेम प्रेम मिला है? हाँ नहीं। तो यहाँ पर ये जो प्रश्न होते हैं इनके जो जवाब होते हैं हाँ ना सही गलत के आधार पर व्यक्ति को देना होता है। इसीलिए इसको पर्सनालिटी inventories कहा गया है, क्योंकि इसमें स्पेसिफिक जो आपके टेस्ट जो ट्रेट्स हैं उनका मेजरमेंट किया जाता है और उन्हीं से रिलेटेड आपके क्वेश्चनायर भी बने हुए बने हुए होते हैं। ठीक है, तो एक ही प्रश्न का सही और उचित उत्तर कहें तो अलग अलग व्यक्तियों के लिए अलग अलग हो सकता है, क्योंकि क्वेश्चन कोई सही गलत तो यहाँ पे होता नहीं है। यहाँ पर सिर्फ हम पर्सनालिटी मेजर कर रहे हैं, तो यहाँ पे जो सही है जो गलत है उसका आंसर जो है व्यक्ति अपना देता है। ये जो आपकी inventories होती हैं उसके जो क्वेश्चन होते हैं, यानी कहने का अर्थ है जो भी आपके एकांश होते हैं, पद होते हैं, जो आइटम होते हैं, उसको जो जिस पर्सन का हमको मेजरमेंट करना है, जिसके पर्सनालिटी का मेजरमेंट करना है, वो व्यक्ति खुद से पढ़ता है और अपने बारे में एक तरह का रिपोर्ट देता है। ठीक है, तो यहाँ कहने का अर्थ है कि जब भी हम क्वेश्चनायर को देंगे, inventories को देंगे, तो inventories देने के बाद उसका जो प्रश्न होगा उस प्रश्न को जिसका मेजरमेंट हम कर रहे हैं, जिस व्यक्ति का व्यक्तित्व का मेजरमेंट कर रहे हैं, वो व्यक्ति स्वयं उसको पढ़ेगा। ठीक है, और उसका वो उत्तर देता है और उसी के आधार पर वो अपना एक तरह से कहें तो रिपोर्ट बना बना करके देता है। इसीलिए इसे आत्म रिपोर्ट आविष्कारिका भी कहा जाता है, यानी सेल्फ रिपोर्ट inventories भी कहा जाता है। अभी मैंने आप लोगों से कहा कि हम अगर psychometric test में बात करें तो इसमें आपके सेल्फ रिपोर्ट मेथड्स आते हैं। तो वास्तव में यही आपकी सेल्फ रिपोर्ट मेथड है, क्योंकि पर्सनालिटी inventories में जो भी व्यक्ति है उसके हम ट्रेट्स के स्पेसिफिक जो ट्रेट्स होते हैं उसका मेजरमेंट करने के लिए उसके उसी ट्रेट्स से रिलेटेड जो होते हैं आइटम्स उनको तैयार किए जाएंगे और उसी आइटम पे हाँ नहीं सही गलत यानी द्वि बिंदु मापनी या तीन बिंदु मापनी के आधार पे जो व्यक्ति होता है उससे हमको उत्तर प्राप्त करना होता है, ठीक है। तो उस उत्तर, उस प्रश्न को जो प्रश्न व्यक्ति है वो स्वयं पढ़ेगा और अपना रिपोर्ट वो स्वयं देता है। इसीलिए चूँकि वो खुद पढ़ रहा है, खुद अपने बारे में रिपोर्ट कर रहा है, इसीलिए इसे आत्म रिपोर्ट आविष्कारिका, it means self report inventories भी कहा जाता है। इस तरह की जो आपके कहें तो inventories होती हैं तो मनोमिति परीक्षण पर ही आधारित होती हैं, इसलिए इसे मनोमिति परीक्षण भी या Psychometric test भी कहा जाता है। क्योंकि ऐसे जो परीक्षण होते हैं, ऐसे जो टेस्ट होते हैं, अधिकतर जो इनका निर्माण होता है, यानी कहने का अर्थ है कि ऐसे जो टेस्ट डेवलप किए जाते हैं तो इसमें जो कहें तो टेस्ट कंस्ट्रक्शन की जो आवश्यकता होती है, यानी जब भी परीक्षण का निर्माण किया जाएगा तो इनकी सभी आवश्यकताओं को वैज्ञानिक ढंग से पूरा करने की कोशिश की जाती है। इसे कुछ ही मनोवैज्ञानिकों ने पेपर पेंसिल परीक्षण भी कहा है। यानी कहने का अर्थ है कि ये जो भी आपका ये टेस्ट, Psychometric test में स्पेसिफिक मैं बात कर रही हूँ आपके सेल्फ रिपोर्ट inventories की, तो ऐसे जो टेस्ट आपके डेवलप किए जाते हैं, इस टेस्ट में जो डेवलप करते समय जो आपके साइकोलॉजिस्ट होते हैं वो पूरा ध्यान यही रखते हैं कि यहाँ पर पेपर पेंसिल हो। तो यहाँ पेपर पेंसिल सिर्फ इसलिए कहा जा रहा है क्योंकि जो हमारा सब्जेक्ट है जिसका हम पर्सनालिटी मेजर कर रहे हैं, वो सब्जेक्ट अपनी तरफ से उसको पढ़ता है, इसके बाद उसको टिक लगा के आंसर दे रहा है, जो कि पेपर और पेंसिल दोनों का यूज़ किया जा रहा है, इसलिए कुछ साइकोलॉजिस्ट इसको पेपर पेंसिल टेस्ट भी कहते हैं। हाँ, यहाँ पर आपको ये याद रखना होगा कि कभी-कभी कंपटीशन में जो ऐसे क्वेश्चन पूछे जाते हैं या जो सिंपली जो कहें तो एग्जामिनेशन में ऐसे क्वेश्चन आते हैं जो ओ एम आर सीट के अकॉर्डिंग होते हैं, तो वहाँ पर ऐसे क्वेश्चन किए जा सकते हैं आपके कि पर्सनालिटी inventories को और किस नाम से जाना जाता है। तो इसको पेपर पेंसिल भी कहा जा सकता है, आपका Psychometric test भी कहा जा सकता है या सेल्फ रिपोर्ट inventories भी कहा जा सकता है। तीनों में से कोई भी नाम आए, बात एक ही की जा रही है यहाँ पर पर्सनालिटी inventories की। क्लियर है? पर्सनालिटी inventories का जो पहली बार साइंटिफिक यूज हुआ था वो प्रथम विश्व युद्ध के दौरान हुआ। जो आपकी पर्सनालिटी inventories थी इसको सबसे पहले जो साइंटिफिक यूज़ की बात कर, कर रहे हैं, क्योंकि इस टेस्ट को तो डेवलप किया गया लेकिन वास्तव में इसका यूज जो हो था वो प्रथम विश्व युद्ध के दौरान हुआ। इस युद्ध में जो वैसे सैनिक थे जिनको छांटने के लिए ज़रूरत पड़ी या ऐसी आवश्यकता महसूस की गई कि इनके इनकी जो इमोशनल जो ऐसे पर्सन है जो इमोशनली अनस्टेबल हैं, तो ऐसे पर्सन को एक तरह से सैनिकों की संख्या में से उनको हटाना या निकालना या किसको इन्वॉल्व करना है, इस आधार पे जब मेजरमेंट किया गया पर्सनालिटी का, तो वैसी कंडीशन में ऐसे जो पर्सन थे जो जो इमोशनली काफ़ी अनस्टेबल थे, तो उनको उस कहें तो युद्ध में सैनिकों की जगह पर नहीं रखा गया, उनको हटाने की हटाने की बात की गई। तो यहाँ सैनिकों को जब छांटने की बात की गई थी तो वहाँ पर जो आपका कहें तो पर्सनालिटी inventories था उसको एडमिनिस्ट्रेट करके उससे व्यक्तियों का छंटनी किया गया और सैनिकों को जो इमोशनली अनस्टेबल थे उनको हटाया गया था। तो इस उद्देश्य की कहें तो पूर्ति के लिए वुडवर्थ ने 1918 में एक व्यक्तित्व आविष्कारिका तैयार की, जिसका नाम ही रखा गया वुडवर्थ पर्सनल डाटा inventories. तो वुडवर्थ की जो पर्सनल डाटा inventories थी, ये जब डेवलप की गई तो वो उसी समय डेवलप की गई थी प्रथम विश्व युद्ध के दौरान, और सैनिकों का जो सिलेक्शन था इन्हीं के द्वारा किया गया। कहने का अर्थ है कि इन्हीं के टेस्ट के द्वारा जो सैनिक थे उनका टेस्ट करके उनकी छटनी की गई थी। तो यहाँ जो आपकी वुडवर्थ की आपकी पर्सनल डाटा inventories है, उसमें कुल आपके मिला करके कुल 116 प्रश्न हैं, यानी जो उसमें एकांश थे कुल मिलाकर के 116 थे, जिसका उत्तर जो है वो व्यक्ति को हाँ या नहीं में देना था। और उस हाँ नहीं में से जो पर्सन था उसको वो किसी भी को भी, यानी चाहे हाँ को चाहे नहीं को, किसी को भी सेल्फ सेलेक्ट कर सकता है, यानी चुन करके खुद से वो उसका उत्तर दे सकता है। हाँ, ये था कि आविष्कारिका ये जो बनाई गई थी, जो inventories बनाई गई थी, ये काफ़ी वैज्ञानिक ढंग से निर्मित करने की आवश्यकता थी, लेकिन वैज्ञानिक ढंग से पूर्ण रूप से निर्मित नहीं हो पाई थी। फिर भी कहें तो इसका जो यूज़ था वो सफलतापूर्वक किया गया और इसके निर्माण में कहें तो बहुत से मनो और भी जो मनोवैज्ञानिक थे वो भी लग गए, जो कि कहें तो इसका परिणाम यही हुआ कि आज जो inventories तैयार की गई है वो उसकी संख्या इसीलिए आज हज़ारों में है, क्योंकि पहले से ही जो साइकोलॉजिस्ट थे वो काफ़ी एक्टिव थे, लेकिन शुरुआत तो की गई थी आपकी वुडवर्थ के द्वारा ही। तो यहाँ इसकी आविष्कारिका कहें तो काफ़ी अधिक हो चुकी है पर्सनालिटी inventories की इस समय। और कहें तो इसमें काफ़ी ऐसे प्रकार के जो inventories थी इसके द्वारा व्यक्तित्व के मुख्यशील जो गुण थे जिनका हम मेजरमेंट करना चाह रहे थे वो चीज़ें हमको मिल गई, उससे मेज़र करके व्यक्तियों को अलग किया जा सका। तो ये inventories कहें तो काफ़ी इसी वजह से काफ़ी पॉपुलर मेथड भी आज के डेट में भी मानी जाती है। तो यहाँ हम कुल मिलाकर ये बात कह सकते हैं कि जो आपकी पर्सनालिटी inventories है इसके द्वारा जो व्यक्तित्व है उसके सभी पहलुओं का एक तरह से निर्धारण किया जा सकता है, जिन्हें हम किसी दूसरी विधि के द्वारा नहीं ज्ञात कर सकते हैं। यानी जब भी हम अगर पर्सनालिटी inventories की बात करेंगे तो वास्तव में इसका जो मूल पर्पज़ होता है, जो आपके ट्रेट्स होते हैं उसका मेजरमेंट करना और उन्हीं के आधार पर जो व्यक्तित्व है उसको क्लासिफाइड करना होता है। यानी कहने का अर्थ है कि जब भी हम किसी व्यक्ति का व्यक्तित्व का मेजरमेंट कर रहे हैं या व्यक्ति की पर्सनालिटी का हम मेजरमेंट कर रहे हैं और वहाँ पर हम पर्सनालिटी inventories को यूज़ कर रहे हैं, तो वहाँ पर्सनालिटी inventories के दौरान हम व्यक्ति के जो मूल शील गुण होते हैं, जो स्पेसिफिक ट्रेट्स होते हैं, हमको उसका मेजरमेंट करना है। तो उसका मेजरमेंट करने के बाद हम उस पर्सन को, जिस पर्सन का हम मेजरमेंट कर रहे हैं, जिसकी पर्सनालिटी का मेजरमेंट कर रहे हैं, उसकी पर्सनालिटी को हम क्लासीफाइड कर सकते हैं। तो इसका सबसे पहला बेनिफिट तो यही होता है। दूसरी बात अगर हम करें तो जो भी व्यक्ति का समस्त व्यक्तित्व है उसकी सूचियों के आधार पे, यानी जो inventories है उसके आधार पे हम कहें तो एक तरह से सिद्धांत बना सकते हैं, यानी कहने का अर्थ है कि सिद्धांत पर ही आपकी पर्सनालिटी inventories जो होती है वो आधारित होती है और इसके द्वारा व्यक्तित्व और व्यवहार दोनों ही कहा, जो कहें तो स्वयं में कोई अस्तित्व नहीं होता उसके आधार पे, बल्कि ये कह सकते हैं कि व्यक्ति के जो निश्चित शील गुण होते हैं उसको हाईलाइट किया जा सकता है। यानी हम व्यक्ति को नहीं देखेंगे, उसके व्यवहार को नहीं देखेंगे, उसके शील गुणों का मेजरमेंट करके शील गुणों के आधार पे हम उसका निर्धारण करेंगे, उसे क्लासिफाइड करेंगे। ठीक है, तो यहाँ शील गुणों का जो मेजरमेंट होता है, वास्तव में इसका मेजरमेंट करने के लिए कहें तो इस पर्सनालिटी inventories को ही यूज़ किया जाता है, जो आपके psychometric test के अंतर्गत आती हैं। ठीक है, ये जो आपकी पर्सनालिटी inventories होती हैं इनको भी क्लासिफाइड किया जाता है, लेकिन कहें तो पूर्ण रूप से भी inventories तो काफ़ी तैयार की गई हैं, लेकिन यहाँ पे जो आपकी समझ अगर हम व्यक्तित्व सूचियों की बात करें तो आपस में इनमें समानता नहीं होती है, फिर भी वे लगभग समान ही होती हैं। यानी कहने का अर्थ है कि जब भी हम व्यक्तित्व सूचियों की बात करेंगे, पर्सनालिटी inventories की बात करेंगे, तो जो भी आपकी पर्सनालिटी inventories तैयार की गई हैं उसमें बहुत कुछ समान तो समानता नहीं होती, जो भी आपके अलग-अलग जो आपकी inventories तैयार की गई हैं, लेकिन उसमें लगभग कहें तो क्योंकि सभी जो भी आपकी पर्सनालिटी inventories होंगी वो सील गुणों का ही मेजरमेंट करेंगी, तो उनका जो क्लासिफिकेशन है वो जो ट्रेट्स हैं उनकी संख्या, उसके उद्देश्य, उसके प्रशासन, उसकी जो मेथड्स हैं उनके आधार पर ही होगा। यानी कहने का अर्थ है कि जब भी हम पर्सनालिटी inventories को यूज कर रहे होते हैं तो कई साइकोलॉजिस्ट तैयार किए हैं वैसी पर्सनालिटी inventories, कई लोगों का है, तो यहाँ कई लोगों का है तो उनमें समानता पूर्ण रूप से नहीं होगी, लेकिन एक चीज़ तो हमेशा मिलेगी, चूँकि psychometric test है, हम ट्रेट्स का ही मेजरमेंट कर रहे हैं, तो वहाँ पर जो सील गुण है उसकी संख्या, उसका पर्पस, एडमिनिस्ट्रेशन, कंटेंट, स्कोरिंग, ये सब आपका सेपरेट हो सकता है, क्योंकि सभी साइकोलॉजिस्ट एक ही ट्रेट्स का मेजरमेंट तो करेंगे नहीं, सेपरेट करेंगे। एक ही जैसा होने की संभावना होती है बट सेम होगा नहीं। ठीक है, बस यहाँ यही देना, ध्यान देना है। अगर हम बात करें फ्रीमैन की, तो फ्रीमैन ने कहें तो जो आगे पर्सनालिटी inventories है उसको छः कैटेगरीज में डिवाइड किया गया है। जो फ्रीमैन है उन्होंने छः कैटेगरी में उसको डिवाइड किया है, जिससे मैं आप लोगों को बता दूं। इसमें पहला है आपका जो विशेष गुण होता है उसका मापन करने की जो अनुसूचियां होती हैं वो अलग होती हैं। इसमें स्पेसिफिक जो आपके ट्रेट्स हैं, यानी जो भी पर्सनालिटी में आपको मैंने इससे पहले भी बताया था कि जो जो पर्सनालिटी होती है उसमें कुछ तो आपके विशिष्ट शील गुण होते हैं, कुछ गौण शील गुण होते हैं। विशिष्ट शील गुण जो होता है उसके आधार पर व्यक्ति का जो व्यवहार होता है, जो भी व्यवहार वो करेगा विशिष्ट शील गुण से प्रभावित होकर ही करेगा। बात मैंने अगर गौण शील की गई है, यानी सेकेंडरी जो आपका शील गुण है तो उसमें स्पेसिफिक हेयर स्टाइल है, स्पेसिफिक ड्रेस में सेंस है, तो उसके अकॉर्डिंग चल रहा है, तो वो भी परिवर्तित हो रहा है। तो यहाँ पर जो स्पेसिफिक ट्रेट्स है उसका मेजरमेंट सेपरेट किया जाएगा, जो सेकेंडरी ट्रेट्स हैं उसका मेजरमेंट सेपरेट किया जाएगा। तो फ्रीमैन ने उसी के अकॉर्डिंग उन्होंने छः श्रेणियों में या छः कैटेगरीज में आपके जो शील गुण होती है उसकी संख्या को मेजर करने के लिए उन्होंने बांटा है व्यक्तित्व अनुसूचियों को। तो इसमें जो पहला है आपका वही है कि जो विशिष्ट शील गुण होते हैं उनका मेजरमेंट करने वाली जो सूचियाँ होती हैं वो अलग होती हैं, साथ ही इन शील गुणों की संख्या आपकी कुछ भी हो सकती है, यानी आठ दस बारह पंद्रह जो भी उन्होंने स्पेसिफिक जो शील गुण होते हैं उसका मेजरमेंट करने के लिए उन्होंने किया है। नेक्स्ट फ्रीमैन ने जो बताया है, जो नेक्स्ट कैटेगरी है उनकी, उसमें उन्होंने फ्रीमैन की दूसरी कैटेगरी में जो उन्होंने बताया है कि जो अलग अलग क्षेत्र के में समायोजन का मूल्यांकन करने वाली जो अनुसूचियाँ होती हैं उसको उन्होंने दूसरे कैटेगरी में रखा है, यानी जो सेपरेट सेपरेट क्षेत्र हैं, जो सेपरेट एरिया हैं व्यक्तित्व से संबंधित, जिससे के द्वारा व्यक्ति अपना समायोजन कर पाता है, एडजस्टमेंट कर पाता है, उनका मेजरमेंट करने के लिए जो सेपरेट आपकी inventories तैयार की गई हैं उसको उन्होंने दूसरी कैटेगरी में रखा है। थर्ड कैटेगरी में फ्रीमैन ने जो रखा है उसमें स्पेसिफिक उन्होंने चिकित्सा क्षेत्रों में जो रोगियों का वर्गीकरण करने वाली आपकी अनुसूचियाँ होती हैं उसको रखा है, जिसके द्वारा व्यक्ति का मेजरमेंट किया जा सके और उससे अच्छा ट्रीटमेंट प्रोवाइड किया जा सके, उसकी बात उन्होंने की है। फोर्थ कैटेगरी की अगर मैं बात करूँ तो उसमें उन्होंने व्यक्तियों के जो अलग समूह हैं उनको क्लासिफाइड करने वाली जो inventories है उसको रखा है। यानी कहने का अर्थ है कि इसमें ऐसे व्यक्ति जो अलग अलग समूहों में रहने वाले हैं और जब उनको हमको क्लासीफाइड करना होगा, उनकी पर्सनालिटी को मेजर करना होगा, तो वह ऐसी कैटेगरी के जो पर्सन हैं या सेपरेट जो ग्रुप के पर्सन हैं उन वो उसी ग्रुप में क्यों है, क्योंकि हमारी जब किसी के साथ बनती है तभी हम उस समूह के सदस्य होते हैं। तो उनको क्लासीफाइड करने के लिए उन्होंने स्पेसिफिक जो कैटेगरी बताई है वो फोर्थ कैटेगरी की बताई है, जो व्यक्तित्व अनुसूचियाँ हैं। नेक्स्ट उन्होंने बात की है फिफ्थ कैटेगरी में, यहाँ व्यक्तित्व के सिद्धांतों के आधार पर जो आधारित आपकी व्यक्तित्व अनुसूचियाँ होती हैं उसको क्लासीफाइड करने के लिए उन्होंने बताया है। यानी जिन व्यक्तित्व का जो सिद्धांत है जिसके आधार पे व्यक्ति की व्यक्तित्व का मेजरमेंट किया जा रहा है, उसके अंतर्गत जो आपकी पर्सनालिटी inventories होती हैं उनको रखा गया है। Six category and last category की अगर बात करें जिसको फ्रीमैन ने बताया है, तो उन्होंने कहा है कि व्यक्तित्व की जो रुचियाँ होती हैं, जो वैल्यू होते हैं, जो कहें तो एटीट्यूड का मेजरमेंट करने वाली जो आपकी inventories होती हैं, तो उसको उन्होंने सिक्स कैटेगरी में रखा है। यानी कहने का अर्थ है कि जो व्यक्ति जो है उसके व्यक्तित्व में जो उसकी रुचि है, उसका मूल्य है, उसकी जो अभिवृत्तियाँ हैं, जब हम उसका मेजरमेंट करते हैं पर्सनालिटी inventories से, तो वो जो है उन्होंने सिक्स कैटेगरी या लास्ट कैटेगरी में रखा है। क्लियर है?
यहाँ पर अगर हम नॉर्मली बात करें तो जो आपकी पर्सनालिटी inventories है, इनको दो पार्ट में क्लासिफाइड किया गया है या दो पार्ट में डिवाइड किया गया है। इसमें जो पहला है उसके अंतर्गत वैसी व्यक्तित्व अनुसूचियों को सम्मिलित किया जाता है जो केवल एक ही शील गुण या एक ही आपकी डायमेंशन का मेजरमेंट करती हैं। ठीक है, यानी फर्स्ट जो आपकी पर्सनालिटी inventories है, तो यहाँ मैंने आपको बताया कि जो आपकी ये नॉर्मली जो आपकी पर्सनालिटी inventories होती है, इसको जो क्लासिफाइड किया गया है, इसका जो पहला आपका वर्ग है उसके अंतर्गत ऐसी सूचियों को सम्मिलित किया गया है जिसमें आपके एक ही ट्रेट्स होंगे या उसका डायमेंशन आपका हो एक ही होगा, उसका मेजरमेंट किया जाता है। इसलिए इन्हें एक शील गुण या एक आयाम वाली व्यक्तित्व सूची, it mean single traits और यूनी डायमेंशनल पर्सनालिटी inventories कहा जाता है। ठीक है, अगर दूसरी हम क्लास में जाएं तो दूसरे क्लास के अंतर्गत अब ये कहा जाता है कि जो पर्सनालिटी inventories उसके अंतर्गत वो आती हैं जो पर्सनालिटी की कई शील गुणों का मेजरमेंट करती हैं, यानी कई जो ट्रेट्स हैं उसका मेजरमेंट करेंगी, साथ ही जो डायमेंशन है वो भी आपका मल्टी डायमेंशन होगा, यानी मल्टी ट्रेट्स मल्टी डायमेंशन जो पर्सनालिटी inventories होती है इसके अंतर्गत आती है। पहला है आपका एक सील गुण, दूसरा है आपका कई सील गुण, बहुशील गुण, यानी आपका पहले किसी एक सील गुण का मेजरमेंट करेंगे, एक ही डायमेंशन होगा। दूसरा है आपका मल्टी ट्रेट्स होगा और मल्टी डायमेंशनल जो पर्सनालिटी inventories होती है उसके अकॉर्डिंग व्यक्ति का जो व्यक्तित्व है उसका मेजरमेंट किया जाता है। ठीक है, अगर हम इसके हिस्टोरिकल बैकग्राउंड पर ध्यान दें जो पर्सनालिटी inventories है, तो इसमें अगर हम देखें तो Francis Galton ninety eighty eighty की बात करें, वन डबल एट ज़ीरो, तो उन्होंने व्यक्तित्व के मेजरमेंट के लिए सबसे पहली प्रश्नावली विधि का प्रयोग किया था। आज अगर हम पर्सनालिटी मेजरमेंट के क्षेत्र में देखें तो इसका काफ़ी कहें तो व्यापक रूप से यूज़ किया जा रहा है, लेकिन पहली बार जो इसका यूज़ किया था फ्रांसिस गाल्टन द्वारा किया गया था। हाँ, ये आपको यहाँ पर ध्यान रखना होगा, कभी-कभी आपके क्वेश्चंस कंपटीशन से रिलेटेड पूछे जाते हैं कि जो पर्सनालिटी inventories है सबसे पहले या प्रश्नावली विधि जिसके द्वारा व्यक्तित्व का मेजरमेंट किया गया, इसका सर्वप्रथम किसके द्वारा प्रयोग किया गया था, तो फ्रांसिस गाल्टन के द्वारा। ठीक है, तो आज अगर हम पर्सनालिटी मेजरमेंट के एरिया की बात करें तो उसके इसी विधि के आधार पे कहें तो कुछ सैकड़ों ऐसे व्यक्ति हैं जिसका मेजरमेंट किया जा सकता है और कई ऐसे पर्सनालिटी inventories हैं जिसको डेवलप भी किया गया है, आज के डेट में भी डेवलप हो रहा है, जिसके द्वारा व्यक्ति को कहें तो एक तरह से अध्ययन किया जा रहा है और उससे राहत भी मिल रही है, क्योंकि किसी भी व्यक्ति की पर्सनालिटी की मेजर करने के बाद उसके एक एक ट्रेट्स का मेजरमेंट किया जा रहा है, तो उससे पर्सन को कुछ सुविधाएं भी प्रोवाइड कराई जाती हैं। मीन्स कि अगर इस पर्सन एबनॉर्मल की एबनॉर्मलिटी कंडीशन में तो उसका ट्रीटमेंट भी प्रोवाइड कराने के लिए इसका यूज़ किया जा सकता है। साथ ही एडजस्टमेंट पर्सन का नहीं हो पा रहा है तो वहाँ पर एडजस्टमेंट कराने के लिए भी उसको सजेस्ट किया जा सकता है। तो ये सारी चीज़ें जो हैं ये आपकी पर्सनालिटी inventories को कहें तो एडमिनिस्ट्रेट करने के बाद ही की जा सकती हैं, क्योंकि यहाँ पर फाइनली हम बात करते हैं तो ट्रेट्स की बात करते हैं कि ट्रेट्स मेजरमेंट किया जा रहा है। ठीक है, तो यहाँ जो पर्सनालिटी मेज़रमेंट के लिए सबसे पहली प्रश्नावली तो गाल्टन के द्वारा तैयार की गई थी, लेकिन वास्तव में जो पर्सनालिटी इन्वेंट्रीज था उसका जन्म अगर हम बात करें तो 1918 में जो मैंने अभी बताया कि वुडवर्थ ने जो आपके सैनिकों को अलग करने के लिए या जो इमोशनली अनस्टेबल थे उनको मेजर करने के लिए उन्होंने सबसे पहले उसकी रचना की थी। बाद में उन्होंने मैं उन्होंने मतलब वुडवर्थ ने जो मनोस्नायु दुर्बलता की जो सूची है उसका निर्माण किया और उसके बाद जो प्रेसी थी संवेगात्मकता, जो संवेगात्मक संवेगात्मकता है उसके मेजरमेंट करने के लिए काटने परीक्षण की एक रचना की थी। इसके बाद लगातार अभी कहें तो आलपोर्ट, युंग और थर्स्टन की बात करूँ तो थर्स्टन ने भी जो पर्सनालिटी inventories थी उसका मेजरमेंट करने के लिए उन्होंने 1930 में एक डेवलप किया टेस्ट, जिसमें स्नायु दुर्बलता की प्रवृत्ति को जानने के लिए व्यक्तित्व अनुसूची की रचना की गई थी। तो यहाँ थर्स्टन ने जो 1930 में उन्होंने यूज़ किया था, ये एक ऐसी अनुसूची थी जिसमें कि एक ही आयु के समूह के जो सामान्य और स्नायु विकृत जो व्यक्ति थे उनके बीच में एक तरह से क्या डिफरेंसेस हैं ये ज्ञात करने में सहायता मिली। इसमें जो प्रश्न थे उसको मतलब पूछने ऐसे पूछा जाता था कि क्या आप मंच पर जाने से डरते हैं, क्या आप अपने आप को उदासीन व्यक्ति समझते हैं। तो इसकी कहें तो ये जो क्वेश्चन थे इस प्रकार के उसमें रखे जाते थे और इसकी कहें रियलेबिलिटी जो थी वो संतोषजनक पाई गई। इसके बाद रोजर्स ने विद्यालय के जो बच्चे थे उन उनके लिए पर्सनालिटी inventories का कहें तो यूज़ किया और उन्होंने डेवलप भी किया। तो ये जो अनुसूची उन्होंने बनाई व्यक्तित्व अनुसूची आपके विद्यालय बच्चों के लिए, उसमें उन्होंने रोजर्स समायोजन अनुसूची इसको कहा गया था। ये अनुसूची आपके सिर्फ बच्चों के जो व्यक्ति व्यक्तिगत जो हीनता हीनता की भावनाएं थी उनके अंदर, जो सामाजिक समायोजन से संबंधित समस्या थी या पारिवारिक संबंधों से संबंधित समस्या थी या दिव्य दिवा स्वप्न जो बच्चे देख रहे थे या जो सामान्य समायोजन उनका हो पा रहा था उसका मेजरमेंट करने के लिए स्पेसिफिक इसका यूज़ किया गया जो रोजर्स का था। बच्चों की जो समस्याएं थी उनका निदान करने के लिए उनका कहें तो इंटरव्यू पर एक आधारित ही ऐसी अनुसूची थी जिसका कहें तो स्टैंडर्डाइजेशन किया गया और लगभग ये सौ व्यक्तियों पर किया गया था। अगर हम डार्ले और मैकनामरा 1942 की बात करें तो डार्ले के द्वारा जो ये पर्सनालिटी इन्वेंट्री तैयार की गई थी इसे कहा गया मिनेसोटा पर्सनालिटी स्केल। ये जो आपका टेस्ट था इसके दो अलग अलग कहें तो प्रतिरूप थे। एक प्रतिरूप जो था वो पुरुषों के लिए और दूसरा जो था वो स्त्रियों के लिए था। इसके द्वारा ये जो आपका मिनेसोटा पर्सनालिटी inventories थी इसके द्वारा जो पर्सनालिटी है उसके पांच पहलुओं का मेजरमेंट किया जाता किया जा सकता था, जिसमें अगर हम बात करें तो नैतिकता, सामाजिक समायोजन, पारिवारिक संबंध, संवेगात्मकता, स्थिरता, आर्थिक दृढ़ता, इन सभी का मेजरमेंट हो जब हो पा रहा था।
ये जो आपकी पर्सनालिटी इन्वेंट्री थी, ये पाँच बिंदु मापनी पर बल देती है, ठीक है। साथ ही इसका जो आपका आ, सारे आइटम्स जो होते हैं उसके अंक को अगर हम उसकी तीव्रता को मेजरमेंट करें या मात्रा के अनुकूलन की बात करें तो एक से लेकर के पाँच तक जो कहें तो वेटेज दिया जाता था। सम विषम विधि से इसकी जो विश्वसनीयता थी, जो ये आपकी डार्ली की मिनेसोटा पर्सनालिटी inventories थी, जब हम इसका रियलेबिलिटी टेस्ट करना शुरू किए तो यहाँ रियलेबिलिटी जो थी उसकी सम विषम विधि के द्वारा जब ज्ञात की गई तो इसमें पॉइंट नाइन ज़ीरो तक मिला। आप समझ सकते हैं कि इसकी रियलेबिलिटी कहाँ तक थी। तो यहाँ इस, ये जो टेस्ट था इसकी रियलेबिलिटी पॉइंट नाइन ज़ीरो तक मिली। जो आपके मानसिक रोगी थे और जो सामान्य व्यक्ति थे उनमें डिफरेंसेस देखने के उद्देश्य से 1944 में कर्नेल जो इंडेक्स का निर्माण किया गया। तो कर्नेल जो सूची तैयार की गया, कर्नेल जो इंडेक्स निर्मित किया गया, इसमें आपकी 101 पद वाली सूची का मानकीकरण किया गया। ये भी आपके केवल पुरुषों पर ही किया गया। इसमें दो बिंदु मापनी रखी गई, हाँ नहीं, ठीक है। इसी के साथ ही जो अदर्स जो हम अगर साइकोलॉजिस्ट की बात करें, जैसे आपके जुगर मैन जुगर सेन थे 1947, गिलफोर्ड जिमरमैन थे। तो गिलफोर्ड जिमरमैन का तो आप लोगों को पता भी होगा कि स्वाभाविक जो सर्वे या थर्स्टन की स्वाभाविक जो अनुसूची थी उसकी रचना की गई थी। इसके द्वारा जो आपके सील गुण थे उनका मेजरमेंट किया गया। साथ ही अगर रेमर्स की और उनके सहयोगी की बात करें तो उन्होंने भी आपकी ऐसी टेस्ट की जो कहें तो रचना की थी। यहाँ गिलफोर्ड जिमरमैन की अगर हम बात करें तो उन्होंने टेम्परामेंटल सर्वे जो था इसको इसे डेवलप किया था। ये आपका जो टेम्परामेंटल जो सर्वे था वो फैक्टर एनालिसिस जो मेथड है उसके पर आधारित था। यानी गिलफोर्ड जिमरमैन ने जो आपका स्वभाव जो सर्वेक्षण प्रकाशन किया वो आपका 1949 में हुआ था। ये जो आपकी विधि थी जिससे कि पर्सनालिटी का मेजरमेंट किया जा रहा था, ये आपकी फैक्टर एनालिसिस पे डिपेंड थी। आपको याद होगा शायद मैंने आपको जो फैक्टर एनालिसिस था उसके बारे में मैंने आप लोगों को लेक्चर दिया है, और आप लोगों को नहीं क्लियर होगा तो आप उस लेक्चर को एक बार रिवर्स करके सुन लीजिएगा। अगर इसके बावजूद प्रॉब्लम हो रही है तो आप अपनी प्रॉब्लम सेंड कीजिएगा, ठीक है बेटा। तो चलते हैं हम लोग गिलफोर्ड जिमरमैन की तरफ। तो ये जो टेस्ट आपका टेम्परामेंटल जो सर्वे था, इसमें ये जो परीक्षण थी इसकी रचना कहें तो चार व्यक्तित्व सूचियों के आधार पर की गई थी, ठीक है। तो इसमें जो चार आपकी व्यक्तित्व सूचियाँ थी उसके आधार पर जो किया गया था उसमें व्यक्तित्व के जो कुछ पहलू थे उसके अध्ययन पे एक तरह से प्रकाश डाला गया। इस आपके टेम्परामेंटल जो सर्वे था इसमें आपके कुल मिलाकर के 300 जो एकांश थे वो थे और प्रश्नावली में इसमें दस आपके फैक्टर थे, ठीक है। ये आ, कुल मिलाकर के मैं आपको बता दूँ कि इसमें तीन सौ जो एकांश आइटम्स थे और प्रश्नावली में दस फैक्टर पे इसका मेज़रमेंट किया गया था। ये दस फैक्टर क्या क्या थे आप? जो जनरल एक्टिविटीज़ होती है, यानी सामान्य क्रिया, आत्मनियंत्रण, आत्मसुरक्षा, सामाजिकता, संवेगात्मक अस्थिरता, संवेगात्मक स्थिरता, उग्र रहित, मित्रता, विचार पूर्णता, व्यक्तिगत व्यक्तित्व संबंध, पुरुषत्व, ठीक है, यानी general activities, restraint, self defence, sociability, emotional stability, non hostile hostile, friendliness, thoughtfulness, personal relation, masculinity, ठीक है। यही दस आपके फैक्टर थे। ये जो सभी आपके तत्व थे, एलिमेंट्स थे जो थे, वो व्यक्ति के वास्तविक व्यक्तित्व का एक तरह से व्यापक चित्रण देते थे, जैसा कि इनको विश्वास था। परीक्षण का प्रत्येक जो फैक्टर था, एक सिरे से दूसरे सिरे तक पूर्ण रूप से मापनी पर आधारित था। इसका स्टैंडर्डाइजेशन जो था, विश्वविद्यालय में जो पढ़ने वाले आपके 533 पुरुष और तीन सौ नवासी स्त्रियों पर किया गया था। यानी आपके इस जो स्टूडेंट थे यूनिवर्सिटीज़ के, उन पर एडमिनिस्ट्रेट किया गया था और उन्हीं के आधार पर ही इसका रिजल्ट भी मेजर किया गया, ठीक है। इसमें जो जो पद थे या जो आइटम्स थे, उनके प्रश्नों के स्थान पर सकारात्मक जो कथन थे उनको रखा गया, उन्हीं के रूप में ही इसको व्यक्त ही किया गया था, जिसमें अधिकांश जो आपके परीक्षार्थी थे या जो आपके सब्जेक्ट थे उन्हीं से संबंधित थे। और साथ ही जो इसमें आपके आंसर थे जो ऑप्शनल दिए गए थे, उसमें झूठ, लापरवाही, इन सब जानने के लिए भी आपकी कहें तो इधर से कुंजियों के व्यवस्था की गई थी। कॉलेज के जो आपके स्टूडेंट्स थे उनके आधार पर इसका शतांशी मानक तैयार किया गया, ठीक है। परसेंटाइल मैं आप लोगों को ऑलरेडी पढ़ा चुकी हूँ, तो यहाँ पर थोड़ा सा ध्यान दीजिएगा आप लोग। यहाँ जो भी आपके कॉलेज के स्टूडेंट थे उनके आधार पर इसके शतांशीय जो मानक थे उसको तैयार किया गया था। और साथ ही कारक विश्लेषण की विधि के आधार पर जो विश्वविद्यालय स्तर के जो स्टूडेंट्स थे, जो एडोलसेंस स्टूडेंट्स की यहाँ पर बात की जा रही है, उनके जो व्यक्तित्व का कहें तो व्यापक पूर्ण व्यापक तरीके से उनका एक तरह से स्टडी की गई। और इस परीक्षण का वास्तव में मुख्य उद्देश्य भी यही था कि जो भी आपकी यूनिवर्सिटीज़ के जो स्टूडेंट्स थे उनके जो अंदर ये निहित आपके जो दस फैक्टर हैं, जो दस कारक हैं, इनका पूर्ण रूप से अध्ययन किया जा सके। इसका मेजरमेंट करने के लिए ही गिलफोर्ड जिमरमैन जो टेम्परामेंट सर्वे था इसका यूज़ किया गया। साथ ही अगर हम बात करें इसकी सम्मिलित जो फैक्टर्स थे उसमें आपकी अर्धविच्छेद विधि से ये जो आपकी टेम्परामेंटल सर्वे था, इसे अर्धविच्छेद विधि से इसके सर्वेक्षण में जो सम्मिलित आपके दस कारक थे उसकी विश्वसनीयता का गुणांक ज्ञात किया गया। ठीक है, इसका विश्वसनीयता गुणांक आपका पॉइंट सेवन फाइव से पॉइंट एट सेवन तक पाया गया। सोच सकते हैं आप कि हम इसकी रियलिबिलिटी कहाँ तक मिल रही है, seven point seven five to point eight seven तक। यानी इस परीक्षण की अगर हम वैलिडिटी की बात करें तो वैलिडिटी भी आप इसकी कहें कसौटी विश्लेषण से संबंधित जो सील गुणों के बीच आपसी जो कोरिलेशन था वो भी काफ़ी अधिक मिला। यानी औद्योगिक जो समायोजन से भी संबंधित अगर वैधता की हम बात करें तो इसमें भी इसका पूर्ण प्रमाण मिलता है। इसी के आधार पे आपके थर्स्टन ने भी टेम्परामेंट जो शेड्यूल था उसकी तैयारी की उन्होंने। जैसे कि आपका गिलफोर्ड जिमरमैन का टेम्परामेंटल सर्वे था और थर्स्टन का आपकी टेम्परामेंटल शेड्यूल था, यानी स्वभाव अनुसूची थी। यहाँ पर इस बात को आप लोग थोड़ा सा ध्यान रखिएगा क्योंकि गिलफोर्ड जिमरमैन और थर्स्टन की अगर बात करें तो यहाँ लगभग ये लोग मैच करते हैं। इसी वजह से आपके जो एग्जामिनेशन में क्वेश्चन आते हैं जो मिलते जुलते हैं, इसको मैंने टेस्ट में भी आप लोगों को बताया था कि जो मिलते जुलते रहते हैं उन्हीं को ऑप्शन में रखा भी जाता है। ठीक है, तो यहाँ पर थोड़ा सा आपको ध्यान रखना होगा कि वो स्वभाव सर्वेक्षण था और ये स्वभाव अनुसूची है। किसकी? थर्स्टन की स्वभाव अनुसूची है और गिलफोर्ड जिमरमैन का स्वभाव सर्वेक्षण था। क्लियर है? ये भी आपका फैक्टर एनालिसिस के मेथड पे ही डिपेंड है। ठीक है, इसका भी बेस आपका वही है, जो कारक विश्लेषण की विधि है उसी के आधार पर ही इसको भी बनाया गया। ठीक है, तो ये जो आपकी थर्स्टन टेम्परामेंटल जो शेड्यूल था ये भी आपकी फैक्टर एनालिसिस जो मेथड है उसी पर डिपेंड था। और ये कहें तो नाइनटीन फोर्टी में, वन नाइन फोर ज़ीरो, तो यहाँ उन नाइनटीन फोर्टी में थर्स्टन ने स्वभाव अनुसूची का सबसे पहले निर्माण किया था। उस समय जो उपलब्ध आपकी समस्त व्यक्तित्व अनुसूचियाँ थी, इनमें से जो आपके एकांश थे उनको एक जगह एकत्रित करके उससे उन्होंने अपनी सूची में केवल 140 पदों को सम्मिलित किया। उस समय जितने भी आपके पर्सनालिटी inventories थी, उस समय जो भी अवेलेबल था उसकी बात मैं कर रही हूँ, तो उसमें से थर्स्टन ने 140 जो आइटम्स थे उनको सम्मिलित किया और उन्होंने केवल उन्हीं आइटम्स को इसमें सम्मिलित किया जो सामान्य व्यक्तित्व के व्यवहार से संबंधित थे। यहाँ पर बस यही ध्यान रखना है कि उन्होंने जो भी मेजरमेंट करने के लिए 140 जो आइटम्स सेलेक्ट किए थे, उन्होंने उस समय जो अवेलेबल था क्वेश्चनर उसी के आधार पे उन्हीं में से, उसी के आधार पर उन्हीं में से 140 जो आइटम थे उनको उन्होंने सेलेक्ट किया था। ठीक है, और ये जो 140 आइटम्स उन्होंने सेलेक्ट किया था वो आ, जो आइटम्स थे उसका सिलेक्शन भी उन्होंने ऐसा ही किया था जो कि जो नॉर्मल पर्सन है उनके व्यक्तित्व से संबंधित है, यानी जो सामान्य व्यक्तित्व के व्यक्ति थे उन्हीं के व्यवहार से संबंधित जो 140 आइटम थे उसी का उन्होंने सिलेक्शन किया था।
ऐसे जो आइटम्स थे जो असामान्यता या समायोजन या मानसिक विकृतियों से संबंधित थे, उन्होंने ऐसे आइटम्स को अपनी inventories में जगह दिया ही नहीं, ठीक है। उसकी जगह उन्होंने जो आइटम्स रखे थे वो सामान्य व्यक्तित्व के आधार पर जो संबंधित थे बस उन्हीं को उन्होंने रखा। उसकी जो, उनकी जो ये अनुसूची थी आपकी थर्स्टन की जो अनुसूची थी, उसमें सात आपके सील गुणों का मेजरमेंट किया जा सकता था। अभी मैंने कहा कि आपकी मनोमितिक परीक्षण, अभी हम लोग ध्यान दीजिएगा, हम लोग मनोमिति परीक्षण में ही चल रहे हैं, बाहर कहीं नहीं गए हैं, ठीक है। मनोमिति परीक्षण का ये एक छोटा पार्ट है जिसमें आपकी पर्सनालिटी inventories आती है, क्योंकि कुछ ऑब्जेक्टिव टेस्ट मैंने कहा, फिर कहा कुछ आप, आपकी पर्सनालिटी inventories होंगी, तो यहाँ पर हम लोग अपनी पर्सनालिटी inventories में हैं जिसमें कि सील गुणों का मेजरमेंट किया जा रहा है, ठीक है। तो यहाँ सील गुणों के मेजरमेंट में थर्स्टन ने सात सील गुणों को लिया, सात ट्रेट, सेवन ट्रेट्स। इसमें क्या क्या था आपका? सक्रियता, पहला क्या था? सक्रियता, प्रबलता, प्रेरकता, प्रभुत्व, स्थिरता, सामाजिकता, प्रतिबिंबित, ठीक है। इसी में अंक प्रदान किया जाता था। क्या क्या सात सील गुण थे आपकी? Active, vigorous, impulsive, dominant, stable, sociable, reflexive, ठीक है। यही आपके सात जो ट्रेट्स थे उन्हीं का मेजरमेंट थर्स्टन की स्वभाव अनुसूची के द्वारा किया जा सकता था। प्रत्येक जो आपकी ये सील गुण थे, सात सील गुण थे, हर सील गुण से संबंधित बीस पद उनकी inventories में था, ठीक है। हर सील गुण से संबंधित कितने आइटम्स थे? बीस, ठीक है। और उन्हीं के, इन्हीं बीस आइटम पर उन्हें अंक जो है, जो स्कोरिंग की जाती थी उन्हीं के आधार पर की जाती थी, उन्हें अंक प्रदान किया जाता था। इसके लिए एक की भी थी, यानी एक कुंजी भी उपलब्ध थी, जिसमें जो व्यक्ति है उसमें अनेक प्रकार के जो सील, सात सील गुणों की मात्रा है उसका मेजरमेंट, उसके कहें तो संपूर्ण व्यक्तित्व का अध्ययन करना इस परीक्षण का मूल उद्देश्य था। जो आपकी थर्स्टन की जो टेम्परामेंटल शेड्यूल था, इसका आपकी कहें तो कुंजी भी थी, जिसके द्वारा व्यक्तित्व के जो सात सील गुण थे इसका मेजरमेंट करने के साथ ही व्यक्ति के संपूर्ण व्यक्तित्व का जब हमको स्टडी करना हो, यानी हम जब भी व्यक्ति के व्यक्तित्व की बात करेंगे तो उसके संपूर्ण व्यक्तित्व का जब हमको मेजरमेंट करना होता था तो इस परीक्षण के द्वारा किया जा सकता था। यानी थर्स्टन की जो आपकी टेम्परामेंटल शेड्यूल थी इसके आधार पे जब भी हम किसी पर्सन की पर्सनालिटी का मेजरमेंट करेंगे तो उसके पूरे पूरे यानी होल पर्सनालिटी का मेजरमेंट करना वास्तव में इस शेड्यूल का पर्पज ही था, उद्देश्य ही था। जो अलग-अलग आपके कहें सील गुण थे उनको अंक की जो विश्वसनीयता थी वो सामान्यतः निम्न ही है, ठीक है। केवल हम प्रभुत्वशील गुण की अगर विश्वसनीयता की बात करें तो पॉइंट एट जीरो है, यहाँ जो सील गुण आपके मैंने कहा कि सात सौ सील गुण दिए गए थे, उसमें एक सील गुण जो आपका है ये प्रभुत्व का सील गुण डोमिनेंट की बात की गई है, वो उसकी रियलेबिलिटी जो मेजर की गई वो पॉइंट एट ज़ीरो थी। जो और सभी आपके ट्रेट्स थे उनका इससे कम था, यानी एट ज़ीरो से कम रियलेबिलिटी मिली, लेकिन जो और थी उनकी भी, भी रियलेबिलिटी थी लेकिन पॉइंट एट ज़ीरो से कम थी। किसी किसी जो हम सील गुण की बात करें सात सील गुणों में से, तो किसी कोई कोई ऐसा भी सील गुण था जिसमें कि इसकी रियलेबिलिटी पॉइंट फोर ज़ीरो भी जो है मिल मिल पाई गई। तो ये कह सकते हैं कि जो सभी सील गुण थे वह आपस में एक दूसरे से क्या थे, स्वतंत्र थे, क्योंकि अगर एक दूसरे से वो कोरिलेटेड होते तो यहाँ पर जो रियलेबिलिटी है वो भी तो हमारी वैसे ही मिलनी चाहिए, लेकिन ऐसा हुआ नहीं। तो ऐसा न होने का कारण कि हमारे जो प्रभुत्व सील गुण है उसका पॉइंट एट ज़ीरो, कोई दूसरा सील गुण है तो उसमें पॉइंट फोर ज़ीरो, तो इतने जो फोर पॉइंट फोर ज़ीरो का डिफरेंसेस शो कर रहा है, इसका मतलब ही हो गया कि जो हमारा सील गुण है वो एक दूसरे से जुड़ा हुआ नहीं है। अगर एक दूसरे से जुड़ा हुआ होता तो इसकी रियलेबिलिटी इतनी कम नहीं होती, ठीक है। तो यहाँ जो भी इसके सील गुण थे वो एक दूसरे से स्वतंत्र थे, और जो अनेक अध्ययन किए गए, अलग अलग जो स्टडी भी की गई थी इसकी, तो जो अलग जो स्टडी की गई थी उनके आधार पे इसमें अगर एकीभूत या वर्तमान स्थिति में अगर एकीभूत वैधता की बात करें तो जो इसकी एकीभूत वैधता थी वो व्यक्ति के कार्यों, निर्णयों, कसौटियों को मान करके इसकी वैधता को ज्ञात किया गया था। यहाँ पर ध्यान दीजिएगा, वैधता के बारे में मैंने आप लोगों को वीडियो बनाकर डाल दिया है, आप लोगों को अगर वैलिडिटी देखना होगा तो उससे रिलेटेड वैलिडिटी को आप लोग मेजर करने के लिए वैलिडिटी का जो भी वीडियो है एक बार उसको देख लीजिएगा, ठीक है। यहाँ अगर मैं आर बी कैटल की बात करूँ तो आर बी कैटल 1966 ने एक पर्सनालिटी बनाई थी जो प्रारंभिक विद्यालय व्यक्तित्व प्रश्नावली जिसे कहा गया, प्रारंभिक विद्यालय व्यक्तित्व प्रश्नावली। इसमें जो उन्होंने अभी मैंने कहा कि 1966 में, तो उस कैटल ने सिक्स टू नाइन एज, छः से नौ वर्ष के जो आयु के बच्चे थे उनकी पर्सनालिटी की स्टडी करने के लिए उन्होंने इस E S P Q, E S P Q, ठीक है, तो उसकी रचना की थी। ये जो आपका टेस्ट था इसके दो फॉर्म थे, ए वन और ए टू, ठीक है, ए वन ए टू। साथ ही इसमें प्रत्येक में आपके अस्सी अस्सी जो आइटम्स थे, प्रश्न थे, उनको रखा गया, जिनका आंसर दो ऑप्शनल ऑप्शन में देना था, यानी इनका जो उत्तर था उसमें दो ऑप्शन थे, उन्हीं के आधार पे जो बच्चा था उसको देना होता था। ये जो आपकी पर्सनालिटी inventories थी ये भी आपके कह तो फैक्टर्स पे ही डिपेंड थी, और इसमें आपके तेरह कारक, थर्टीन फैक्टर्स पर इस कहें तो इसका मेजरमेंट किया गया, जिसमें A B C D E F G H I J N O और क्यू फोर इसका मेजरमेंट किया जाता था, ठीक है।
अब यहाँ पे आपको यही लग रहा होगा कि ए बी सी डी ये सब है क्या, ठीक है। तो मैं आपको बता दूँ कि इसमें आपका ए जो है आउटगोइंग है, more intelligence B, emotionally stable C, excitable D, observative E, happy go lucky F, conscientious G, C H, tender minded I, vigorous J, adventurous O, self sufficient O three, O two. तो यहाँ पर ओ टू का मेजरमेंट ही नहीं किया गया, यहाँ से भी कहा गया है ओ फोर, इसमें इसके रिलैक्सेड टेंस क्यू फोर की बात की गई, ठीक है। तो इन्हीं के आधार पे ये जो बच्चे थे इनका मेजरमेंट किया गया था। इसके किसी भी अगर हम भाग की बात करें तो उसको पूर्ण करने में जो बच्चे थे उसको लगभग पचास मिनट का समय लगता था। जो बच्चे थे इसके किसी एक भी अगर पार्ट की बात करें तो उसमें जो बच्चा था अगर वो उसको फुलफिल करता था तो उसमें लगभग उस बच्चे को पचास मिनट का समय लगता था, ठीक है। इसके स्टैंड जो मेजरमेंट करने के लिए स्टैंड मानक जो थे या आपके परसेंटाइल जो थे उनमें कन्वर्ट करके जो सिक्स टू नाइन एज के बच्चे थे, चाहे वो लड़के थे या लड़कियां थीं, उन सबका इस पर मेजरमेंट किया जा सकता था। तो यहाँ पे लड़के हों या लड़कियां हों, उन्हें छः से नौ वर्ष की आयु के अगर बच्चे हैं तो उन पर ये टेस्ट आपका E S P Q R B Cattell nineteen sixty six, यहाँ इस पर थोड़ा सा आप लोग ध्यान दीजिएगा क्योंकि ऐसे क्वेश्चन मैं बार बार आप लोगों से कह रही हूँ कि कंपटीशन में पूछे जाते हैं। तो उन्हीं पर ये एडमिनिस्ट्रेट किया गया और उन्हीं के द्वारा इनका आ, कहें तो जो पर्सनालिटी है उसके जो सारे ट्रेट्स हैं, जो थर्टीन ट्रेट्स की मैंने बात की, जो सॉरी थर्टीन फैक्टर्स की बात की, इन्हीं थर्टीन फैक्टर्स का मेजरमेंट किया जा सकता था।